और नमन करना चाहता है आडी पतेल एंड अशोक सर को डमन करना चाहता हूं कि इतनाचा सेक्टर बनाए यहां जी लोग हमेशा जूड़ते हैं शित्ते हैं और बोलने के भी मौका मिलता है सब तरह से जनकारी मिलता है को से रेंसर होता है और यहां क्रोण में शिटर डबल डामन तिरपल डामन सब लोग आते हैं तो दोस्तों यह कोई क्रोण डबमेंड आता है और बोलने का चांच दिया जाता है तो वहाँ प्लीज अगर मगर लेकिन परोंतों अपना घर में रखें और जब बोलने के मौक्व होता है तो जुरूर बोले मैं यही बोलूंगा बाकिन कुछ नहीं बोलूंगा और आज का जो प्रोग्राम है निर्मल सरका तो इनका जितना भी बोला जाए सकतन के बहाने उनको कोई के अपना मिटिंग में लिया जाता है और वहां जब सिस्टम समझते हैं प्रोड़क के बा है कैम होता है तो उनका वाइब भी जाती है वो भी जाती है मतलब पूरा फैमली डियेक्शन में है अस्टार डैमेंड है उनके नीचे सता इसस्टार अजेंट है बताएए और उसके बाद में रूबी यहां है अभी बहुत जल्दी से जल्द जल्द एकदम एजुकेटिव डैमेंड के कगार पे है रहे और ये साल वादा किये है हम बनके रहेंगे और इसके साथ ही बहुत अच्छा से काम करते हैं बहुत नेक दिल आजमी है किसी क दिल दुखाना नहीं चाहते हैं फिलते हैं हम किसी के दिल नहीं दुखाएंगे, हम कड़वा बचन नहीं बोलेंगे बोलते हैं, बताइए, तो इतना अच्छा है, और बहुत जबरजस बाते करते हैं, और प्रोग्राम भी बहुत जबरजस देते हैं, आज कुछ ऐसे ही लिटे के आये हैं, आप लोग को लिट के रखना है, आट पॉइंट के बारे में, और बहुत अच्छा से जनकारी लिजिए, माइक कोई बीच में मत खोलिए, क्योंकि आपका माइक खोलने से 99 आदों के डिश्टरवेंस होता है, ये समझ के माइक को बंद रखें, पिली सभी लोग, और हम ज़्यादा देर नहीं करेंगे, उपता हुआ सूराज आपको रोशनी दें, सर, खिलता हुआ फूल आपको खुशबू दें, सर, टी एलस में जितने जुड़े हैं, आज में चुनेंगे कुछ दें या ना दें, सर, देने वला आपको हजार खुशियां दें इर्मल, सर, आइए वेलकम है, डी एक्शन, टी डी एक्शन में ही हूँ, पुरा परिवार हम डी एक्शन के कर रहे हैं, और लोगों से भी करवा रहे हैं, इतना सरकात, बहुत-बहुत धनवासर, आपने हमारे प्रचेजिया इतने अच्छे से, और सो थाइंक्यू आपका, बहुत-बहुत धनवासर, और तो चलिए दोस् को हमारा अप्रोगार लगता है, इसके लिए मैं धनवाद दूँगा हमारे असोक सर के लिए, कि उन्होंने हमें इस ग्रूप में मोका जिये, अपनी बात रखने के लिए, उनके लिए, सर मेरा आवाद प्लेर है ना, तो, ओके, तेंक्यों सर, तो, उनके लिए बहुत-धन नवाद दूगा सर और उनको बहुत-धन सर और सबसे पहले, उनको बहुत-धन बोलता है कि सर को इतना बहुत-धनि प्रावच इस टेज पराम आपने बनाया है कि छोते-चोते ने कर की पराने तक शूरो फेर एक सीखनी को मिलता है जो बहुत-च्छा लगता है तभी को. किजे हमें उनों से भी सीखने को मिली और उनको भी धनवाद देता हूँ तो जोस्तो अब सबसे पहने हमारे डॉक्तर लिम सर के लिए उनके लिए दोधा ताली होनी चाहिए और उसके जो गिरोडर्मा है इसके लिए ताली होनी चाहिए जो इस यह नहीं होता तो साइध हम ल तो इस यह जो जड़ी बुटी है, इस ही के बादें से उन्होंने ये किया, रिसर्ज करके हम लोगों को सामने लाया, तो उनकी लिए जोरदार ताली, उनको बहुत बहुत धन्मा देता हूं, उनको बहुत मानिवी बेलता हूं, और आईसे इंसान्था मैं खुद मिल चुका ह कोई आदि जिसके हाम काम करते हैं, वो गले नहीं लगाता है, लेकिन वो सामें बहुत बहुत अधन्मा रही है, और हमारे इंडिया में लाने वाले दॉक्तर, रतना वासुकाल उर् प्रॉफेसर सर, उनको में उनको भवत पनिन्मान है, बंदर करता हूं, धन्मा देता पर दोस्तों आजे सबसे पहले जिसे हमें कहा गया है कि मोटिंग तो हम करते हैं मेटिंग के साथ ताथ में कम से कम कुछ प्रोड़क की बात हो रही है कि किस चींज की बात हो रही है किस मिल्टिंग की बात हो रही है तो यह पता लगे तो अगर इस बोसाय को हमको करना है तो बोसाय क्या होता है दोसाय में प्रोड़क होता है अगर वो प्रोड़क हमारे पास नहीं है तो हम बोसाय किस इसका कर रहे हैं। इसलिए दोस्तों सबसे पहले हमारे गेजनतरमा से हमारा एक पेस्ट है जो रोज हमें धर पे लगता है। इसका कोई भी समस्या नहीं होता है। और इसकी मुलाहम और नरम रहती है। यह साबून हमें हर घर में पहुचाना है। यह साबून के बारे दूसरा हमारा है पेस्ट। गिनोजी पेस्ट के बारे में बात करिए क्योंकि यही पेस्ट ही हर घर में लगता है। सुबे का काम यही है। बात की सारे काम बाद ही है। सबसे पहले यह दो लगते हैं। सबसे पहले लगता है। सब काम बाद में पहले दो लगता है। साबूल और एक पेश्ट, दो चीज़ लगता है, इसके बाद सारे काम होते हैं, जो भी करना है, ये दो काम, पहले ही होता है, तो ये चाय और ये सौरी, सौप और पेश्ट भी बात करें, उसके बाद हमें क्या लगता है सब, ये रिशिग हैं, चाय लगती है, आप चाय ये पीरता है, हर ब्युक्ते चाय पीरता ही है, तो चाय की बात कर सकते हैं, आप इसके चाय को बेनि पिन सॉल्ट कोबारे में भी बाद कर सकते हैं, कि हमाले पिन सॉल्ट जो है, चाहे रिशी के लुटीर बिए अदर ये अगर डाल देते हो, तो आपकी बॉर्डी के अंदर बहुत सारे जो किमकलर वो बहुत चीज़ आपको फादा हुए, ये पिन सॉल्ट मामूली चीज नही है 215 रुपए का आता है, ये नहीं पिन सॉल्ट है, दस रुपए का चाहँ कर लोग बैट बीटी, हाइव अदर bütün एन परशान हो, नुन नमक बखकर करके, बोला जा रहा है कि उसमें बहुत बहुतげतरी नमक है लेकिन उससे बहुतरी नमक है ही नहीं कि आप फेरिड मीं वहां पता लगाई है, कि पिन्क साइड का भाव क्या है? एक काला नमक आता है, एक सेंधा नमक और यह पिन्क साइड, तीन नमक काते हैं, शक्री बाद चोथा नमक बेकार है. किसी खाने के योगी ने खाने है तो खाये लेकिन उसके कोई नुक्सा खाइदा ही नहीं हो यह हमारे पास चाय हो गया हमारे पास रिशी गिनुटी हो गया हमारे पस पेस्ट हो गया सोफ हो गया तीन चवर नमक हो गया उसके साथ में भी नाने दोने के बाद में कपड़ा भी के लिए इसको बता सकते घरले बीमारियां पढ़ती नब बच्चे खेलते हैं तो आप एक मल्चिक्मिनर के बारें बात कर लिए पूरे सब कुछ है पनिश्टर साफ कर सकता आपका घर का अपका फुर साफ करेगा आप इसको फर्वाए बात कर सकते हैं तो प्रोड़क हमारे पास बहुत सारे हैं, और प्रोडक्त उपर ज्यादा नहीं जाएंगे, फ़र बाकि हम अपना लिटिंग के बात करेंगे, यह चीज़े आप लोग गांते हैं, तो यह इसको हमको यह प्रोडक्त की जो मेरी बेसिक प्रोडक्त है, उसमें बात करने ही, यह करेंगे, तो आपका खुद का भी तो क्लियर होगा, लेकिन दूसरे का भी आप प्रोडक्त आपका शेल हो सकता है, आपका बात करने का भी आसान हो जाएगा, बाकि आप इस प्रोड़ना पर बात कर सकते हो, अगर आप तो पूरा बात आता है, इस प्रोड़ना पर भी बात कर सकते हो, क्योंकि ह हमें हर तो पिसा, लोग तो खाना तो खा रहें, पेड तो भर रहें, लेकिन क्या हमें उसमें नूट्रेशन मिल खुटो जीजिए और जानुट कीव झाय रह रहा है, हम भीमारी को तरब जा रही हैं. और अगर हम भीमारी से बचना है, तो भीमारी नहोरे, उसके लिए हमारे डियक्षास में डियक्षन प्रड़क को इस्पेमाल करना है कुछ नहीं करते हो अगर आप तहते हो गरीब हैं तो गरीबी को मिटाना है तो डियक्षन को करना है किसी गरीबी, बिमारी और विरोजगारी यही हमारी जिन्देग का सबसे बड़ा गोड है यही गरीबी बिमारी गरीबी बेरोजगारी अगर बेरोजगारी से मुक्थ होना है तो दियक्षन करें गरीबी से मुक्थ होना है तो दियक्षन करें अगर यह तीनु चीजे अगर आपको मुक्थ होना है तो यह दियक्षन क करना ही पड़ेगा दोस्तों यह सारी बहुत सारे प्रोड़क्ट हैं अब पूरा प्रोड़क्ट के हम नहीं बता सकते बताने जाएंगे तो पुरा खतम हो जाएगा खतिन में जाएंगे इसके 70 प्रोड़क्ट के फाइदे भी है तो वह ही जाएंगे आज हमारे पास जो हमने बताने वाले हैं, पांच पॉइंट में मैं बात करने वाला हूँ, अगर आपको लिखना हो तो लिख सकते हैं, पांच पॉइंट भी मैं बात करूँगा, दोस्तों, पांच वो पाइंट वो है, अचार, बिचार, ब्योहार, ब्यापार, और उसके बात सपना साकार, अचार, विचार, ब्योहार, ब्यापार, सपना, साकार तो इसमें मैं बात करूँगा थोड़ा और फिर थोड़ा से आपको ये इसके पर बात करेंगे और आपको पता चलेगा कि कैसा होना चाहिए इस ब्योसा हम दियक्शन में आतो गए हैं दियक्शन में हमें प्रोड़क की जानकारी लेना है और उसके बाद में प्लान की जानकारी लेना है प्रोफाइल की जानकारी लेना है इन सब की जानकारी हमको लेते रहना है तोकि अगर हमें जानकारी नहीं होगी, तो हम क्या बताएंगे, अपलाई से जारकर लीजिए, मिटिंग में जाएगे, जानकारी लेकर के परणाब बताएगे, तो आपने इस विश्वाय में, हम आतो गए है, दियर समा। आप का चरित्र कैसा होना चाहिए, आच्रड कैसा होना चाहिए, हम इस ब्योसाय को लेकर के इस पुर्ड को लेकर जो हम किसी के घर जाते हैं, यह कहीं किसी के हाँ बात जाते हैं, तो हम बात कैसे करते हैं, और वहां हमें क्या बात करनी है, कैसे बात करनी है, यह हमारे आच्र को अबने जो जो नहीं हो गौए कि को और कोई भी कित चुना होगा हुगा इसका य ये आदमी सही नहीं है इसका बात करने का तरिका नहीं हम अभी बोलता है इसका कोई शव्मान करता है possono सबस्मान is far back in the world, अगर अच्छे बाते बोलेंगे, अच्छी एच्छी चीजे सिखाएंगे, तो आप अच्छी ही रहेंगे ना? तब आप लोग अच्छा बोलेंगे, तो हमारे साथ में हम जाते हैं, हमारे और मेरे मेटिंग मे जाते हैं, हमें एक संसकार के हिसाब से बात करने चाहिए। लेशन के कल्चर से ही हमको सीख मिलती है, कि हमको हमारा आचरण कैसा होना चाहिए, आचरण हमारा ऐसा होना चाहिए, सुध बिल्कुल और गलत वर्ड अने बलत, बिल्कुल प्यार से बात करने चाहिए, किसी तरह का कोई बुरा नहीं लगे, हमें उस तरह का बात करना अगर आप देखते हैं, कोई भी जितनी महिला है, जितनी महिला है, आप की नजर को पहचान लेती है, इतनी विदर को पहचान लेती है। तो महिला का इझ्जथ किुझे तुकि उसको तो कोई में भाता इए नहें सकता। कि उसी से प्रतविय भी है। तो इसलिए महिलाओं की इझ्जथ की जिए और बच्चों की सब को uğichtig करना हैं तब ही हमारा आचरड सही होगा। आचरण का मतलग यह है कि हमारा आचरण, आचरण कैसा है, हम जाकि कुछ भी बोलते हैं, कहीं बात करते हैं, इंटा-सिदा बात करते हैं, ऐसा नहीं चलता है। हम अगर हमारा आचरण सही नहीं है, तो हम सामलाद सब के घर जाएंगे, तो हमें बुलाएंगे क्या, बुलेंगे, सर नहीं में घर पे नहीं हो, में बाहर हो, बुलेंगे, और अगर हमारा आचरण सही है, तो सभी बुलेंगे, सर हमारे हां आईए ना, सर आईए ना, बहुत आचरण से वो आपको इज़त देंगे, नहीं तो कोई नहीं पोशेगा सहाँ, दुनिया बहुत प्यार है, आपका आचरण सही है, तो सब आपको बिलाएंगे, बिटाएंगे, सिटाएंगे, सब कुछ करेंगे, इज़त करेंगे, लेकिन आचरण सही नहीं, तो फिर कुछ न आचरण से ही पता चलता है कि इंसान का चरित्र कैसा है, सुभाव कैसा है और कहते हैं आचरण ही, आचरण जो है पूर्ण रूप से वही मनुष्ट का आदर सम्मान होता है अगर आचरण नहीं तो आप तहीं सम्मान की योग नहीं बनेगे इसलिए हम दोस्तों हमें कहीं भीजाएं तो हमारा आचरण बहुत ज़्याइए नहीं सिखाया तो यही सब थीज़े होती है कि हम किसी दूस्ति इनका आचरत कर लें हमें अपने अपनी कईसा हैano कैसा है तो यह हमारे आचार बल्कुल अच्छा होना चाहिए में हमारा बिल्कुल अच्छा होना चाहिए अगर आचना हमारा ते हमारा सही नहीं तो फिर हमारा विचार कैसे होगा तो अभी हम दोस्तों दूसरे पॉइंट पर आएंगे दूसरा हमारा पॉइंट है विचार पहला हमारा आचरण सही होना चे आचार और दूसरा हमारा विचार अब हमारा आचरण सही है लिकिन विचार आपसी गलत है तो हम गए बड़ावर बैठ गए आरां से बच गए सब कुछ हमारा आच्छर तो सही लेकिन विचार सोच कितनी गंदी है सबसे बड़ा सोच है इस बवसाय को अगर हम कर रहे हैं तो विचार अच्छे रखना चाहिए सोच अच्छी रहेंगा अगर ये बवसाय जो है ना ये डियक्शन हम को सोच का है अगर सोच नहीं है आप सोच नहीं सकते हैं तो कुछ नहीं कर सकते हैं ये सोच और विचार का है आप विचार रखते हैं इस डियक्शन के बारे में अपने टीम के बारे में आप अपने क्या सोच डखते अगर यह नहीं आप रखते तो फिर आपका विकास असंभव है लेकिन असंभव के आगे ए निकाल दो तो संभव है एक इचा संभव और असंभव में एक ही फरक है सिफ आगे कह इस आता देजिए एक अच्छा रटा देजिए संभव है दुनिया में कोई भ शपनों को पाने के लिए ही अब तो भी सपनों को पाने के लिए ही उसी में सफंता छुपी हुई है, सिर्फ और सिर्फ उसी बिचार में, आपके सोच और बिचार में ही, आपके सपनों की गाड़ी वहीं रुखी है, अगर उस सपनों के ग्राडी को आगे बढ़ाना चाह रहे हो न तो सोचिए अपने अंदर वो सोच लाइए और सोच करके लिखिए कि मुझे ये काम करना है मुझे अगर इश्टार हो तो मैं डाइमन बने डाइमन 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 इसक्यों यह सीखना पड़ेगा सोचना पड़ेगा पहले सोच के आगे ही सब क प्रेडा मिलता है। अगर हमको अपने जिनले जए सही से डिसीन अगर हमको लेना है करना है ज्ञान बस ऐसा नहीं की परसे एक बिचार ही मोलवान होता है इन बिचारों को हमको पढ़ना है और पढ़ते हुए अपने आत्म विश्वास के साथ जर संकर्पित हो करके हमको अपने परिवर्तन अगर हम कर अपने जीवन परिवर्तन लाना चाहते हैं तो हमको ये चीजे अपनाना पड़ेगा उप डता लगाना पड़ेगा कि मैं क्या कर रहा हूं क्या सोच रहा हूं इक चीजे करने हो जाए अगर हमें और हमें याद दिला तो ही हम ये कहा जाता है गर सफलता सिर्फ के पीछे आगर सिर्फ मंजील के पीछे मत भागी कि बारे में नहीं सोच रहा है बलकि यात्रा के बारे में सोच रहा है मंजील तो है अभी आपको पता कि डैमंड होने का इतना मंजील है कि हमको डाइमंड बनना है तो आप राश्ते के बारे में सोचेंगे मंजिल तो एक ही है डाइमंड बनना है डाइमंड बनने के लिए यह तो पता है कि डाइमंड बनना है न आप यह पता है परो कि जाएंगे कैसे वहां तक पहुंचेंगे कैसे यह विचार रखो न यह सोचो लेकिन बनेंगे कैसे उसके बारे में विचार करना है और अपना भनी भिविष खुद बनाते है अपना भविष खुद बनाते है जब भी आपको लगे कि कोई प्रस्ताहन की जरूत है कोई नुट्रिशन की कोई मीटिंग की जरूत है तो बेह जीज़क हो करके अपने बिचारों को जो भी आपके मन में थाट आता है कि यार लोग टीम में ऐसा लोग बोलते हैं कि यार ये प्रोड़क महेंगा है ये ऐसा काम तुरंट अपने क्योंकि वही एक ऐसा बंदा है जो आपको एक बहतरिन रास्ता बता सकता है और कोई आपको रास्ता सही नहीं बाता सकता है और ये केवल एक ही चीज़ है जो आपको आपके अपने सपने के बीच में है वो है प्रियास आपको प्रियासरत रहना है प्रियास करने की इच्छ सक्ति को हमको जगाना है इच्छा सक्ति हमारे अगर के दे को एक विश्वाव से यह संभव है बस खुद पर और कुछ भी हो जाए इस पर विश्वात रखिए जाने कि आपके अंदर कुछ ऐसा तो है जो किसी से भी बादा से बड़ा नहीं है आपके अंदर कुछ ऐसा है जो किसी भी बादा से बड़ा नहीं है आपको सोचना होगा बिचार करना पड़ेगा जो इनकी अंदर नहीं है, वो हमारे अप्लाइन, हमको सिकाते हैं हर टाइम पर कभी भी एक में स्कॉल मारो अप्लाइन को चाहिए हैं कि आप क्या है, वो तुनल बताएंगे, आप को सिकाएंगे, ऐसे करिए, अपने बिचारों को सक्ती को आप खुद बदल सकते हैं, इस बि आपका गुरू ही आपको बदल सकता है, और आपके सोच ही आपको बदल सकता है, आपका संकल्प ही आपको बदल सकता है, आपका निड्रे इक भी आपको बदल सकता है, ताकि दुनिया में बहुत सारे लोग हैं, लेकिन आपकी कोई नहीं मदद करेगा, जितना आपकी अगर कहते हैं एक बार भगवान लूड़ जाए न तो चले बार भगवान लूड़ जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन गुरू न रूठ है। अगर जाना है, तो भगवान दिसा आप लेगा दोश्टों, मैं इसलिए आपको यह जरूर ध्यान देना है, जो कभी भी मुसीबत में हो, किसी भी तरह के समस्या आप की जीवन में है, तो गुरू के साथ सेर कीजिए, साजा कीजिए, और साजा करके अपनी बात रखे कि हमें या दिक्कत हो देगे, प्रोड़क को लेकर हो, या प्लान को, या प्रफाइल को, या फील्ड का, जो भी दिक्कते आती हैं, आप अपने अप्लाइन से भात कर सेगे, इस चीजे करेंगे, करेंगे, सोच, हमारे विचार के साथ में इस बोशा को करना है, तो ये हमारा दूस दूसरा पोइंट कर अपने होंता है, तो ये हमारे विचार के साथ में आती है, जो ही हमारा दूस ब्यापार का ही मतलग है, द्युसन बेवहार कुछल होना बहुत जड़ी बॉस्तों तीसरा पोईड हमारा है द्युहार द्युहार का मतलड है सर आप जिस बिश्मिटा है, कोई भी बिश्मिटस में हो लिकिन अगर आपका द्युहार नहीं है, अच्छा नहीं है तो आप काकी अगर हमारा व्यवार अच्छा नहीं है, बिचार अच्छा नहीं है, तो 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 बिचार इज्जित नहीं करेगा, कोई हमें बात नहीं करेगा, जो बेक्ति बिवार कुशन होता है, वहीं जीवन में कभी भी असफल नहीं होता है, और हमको जीवन में पगपग, एक एक पल, एक एक पग सफलता मिलती है, युशे भी हमें और सीखने को मिला हमारे बेवहार बड़ा जिसमें जो भी मिले हमें हमेशा प्रिलिप करते हैं हमें प्रड़ा देते हैं कि आप आगे बड़ो हम आपके साथ हैं तो इंसान अमीर हो या गरीर एक किसी दूसरे के साथ एक अच्छा बेवहार रखना चाहिए वो छोता हो लिखा हो, अनपढ़ हो, उसों कोई माने ने रखता, लेकिन उसको हमको इजद करनी चाहिए ने, तो अच्छा ब्योहार करना चाहिए, तभी हम ब्योहार कुसल होना एक बिज्ञान भी है, जीवन जीने का एक कला भी है